मीमी का ये पहला ब्लॉग है इसके पहले उसने सर्फ शौट्स बनाये हैं यहाँ पे छत्तिस गड़ में पहली बार वो इस प्रकार से तीजा मना रही है जहां गियों की बाल यहाँ पर रो में हुगाई गई है उपर फुलेरा सजाया है जिसमें पूड़ी है बड़े हैं घर में बनाये हुए रखे हैं और फुलेरे के ओपर टुक्री में भी पूड़े बड़े रखे हैं और इस प्रकार ऐसे पूजा की जाती है हां और मीमी ने दिन भर कुछ नहीं खाया है और जब से यह तकरीबन एक हपते पहले से यह जो बालिया दिख रही है यह तीजा की पर दिख रही है बड़िया अगनी की पुजा कर रही है पानी घुमा रही है यह मीमी का पहला ब्लाग है तो सबी लोग इसको सब्क्राइब करो अधिक सदिक शेयर करो वीडियो को लाइक करो उससे मीमी और मोटिवेट होगी और ने ने ब्लॉक्स बनाएगी आपको अलग अल रही है यह सुर्य भगवान बहुत तेज तप रहे थे तीजा के पहले दिन और यह माला बनाए थे और यह देख़ा भी अब पूजा कर रहे है मीमी यह दूसरे दिन की वीडियो है जब दूसरे पहले दिन क्या बूलते हैं सिर्फ तालाब ले जाकर के पूजा करके इसको यह जो पर रहा है इसको लिकर कर आ जाते हैं इसमें गौरी गणेश रहते हैं और संकर भगवान की पूजा की जाती ताला बिजा करके और दूसरे दिन का विडियो है जब क्या बोलते हैं मीमी ने यह पिंक कलर की साड़ी पैनी है उससे मेचिंग वाली चूड़िया लाई है पूजा की तैयारी के लिए बहुत जादा तैयारी करनी पड़ी है यह ब्लाउस पीस के लिए भी बहुत बटकना पड़ा 15-20 दिन से दे दिये थे पूजा की तैयारी 15-20 दिन पहले से चालो करके रखे थे यह एक नारियली यहां पे रखे हैं और यह आर्थी का समय दूसर उसका फिर एक गियों की बालियां से पर्रे से लग कर देते हैं दिया तालाब में बहा देते हैं और फिर सबको प्रशाद देते हैं तो यह आर्थी चल रही है अब यह आर्थी खतम होने के बाद में आप वहां पे सब प्रणाम करके जितने भी चीजें वहां चड़ाए गई होगी वो सब चीजें करते हैं देखिए हार बनाया थे हार को इस प्रकार से यहां पे कर देते हैं और इस प्रकार आप यह मीमी अब शीस नवा करके हाथ जो अब देखो उसको फुलोरा हिलाई इसलिए अब उसको प्रणाम कर रही है और उसके बाद अब धीरे से यह टोकली वगएरा हटाने के पहले यहां पर पूड़ी बड़े जो बांद के रखेते सुतली जो आती है ना सुतली किराम दुकान से जो लेकर कर आते हैं जिससे चारो तरफ बंदे वे रहते हैं यह पूड़ी और बड़े तो बड़े और आई इस प्रकार से चील चील करके उनको उपर रख जाते हैं देखिए पहले जैसे अब यह बड़ा तोड़ रही है यह बड़ा तोड़ के अलग करके रख दिया टुकनी में अब यह पूड़ी फिर उसको अलग रखते हैं फिर उसके उपर जो कपड़ा रहता है उसको फोल्ड करके अटा दिये सब चीज अटा लिए फूले रहे का फूल हो गयरा सब और यह बहार निकल गई मीमी अब तीजा का वो फूले वो ले करके गीह की बालिया वाला जिसमें संकर भगवान रह बालिया अब यहाँ पर यह विसरजन का दिन है तो जितने भी बालिया है वह तकरीपिल सबी बालियां को विसरजित करके कुछ बालिया जो है अपनी प्रसाद की टोकरीरा इए जिसमरा चना डाल रहता है करकड़ी रहती कट्यो हैं पर वहां पर आर्थी करेंगे है उसके बाद फिर जो प्राशाद बाट जैती दो उसके लिए भी भूठ ये रहता एक कपड़ा रहता है उसकी चिननी काट कर रखता है नो कँपरी में आभी देखिए दूब बत्ति जला रही है दियास चला रही है मी मी में आप ये दूब बती से देखो पूजा कर रही है भगवान शंकर की नमस्कार कर रही है हम आपको आज भी सुनाएंगे आप जैसे मीमी लोग आया थे और कर रहे थे सब सीरा रहे थे बालियां गियोंकी वैसे देखी कितनी भीड़े यहां पर इतनी सारी महिला हैं बच्चिया है उनके साथ में छोषटे बच्चे हैं अपनी माओं के साथ में आया है ऐसे बहुत सारे लोग है वो यहाँ पर आये हैं और यही सब चीज करम है वो सब चीज दोहरा रहे हैं यह एक बहुत अच्छा नुभाव एक बहुत धार्मिकता से जुड़ा हुआ और यहाँ कुछ महिला है जो यहाँ पर शिवलिंग इस्थापित है उसके पूजा कर रही है और यह पहले दिन का है जब पहले दिन पूजा करने लेकर के आये थे तो मीमी इस प्रकार से देखिए महाँ गिहों की बालियां वाला जो पर रहा है जहां भगवान संकर जिसके बीच में रहते हैं उसको रखने के पहले यहाँ पर ऐसा चौक पूरा जाता है चावल के आटे से और बाकी जो चावल काटा बचा है उसको उसी तालाब में बहादी देते हैं देखिए सूरज की ताम मस लग रखना underm. यहां का नजारा देखिए की ताम मस लग रखना ताला में और यह गिहन की बाले है कैसे दो रहा है नहीं नहीं के livreeshत어 के यह रखा जाता है लेकिन यहां यह पहला अनुबह है मीमी काजा भी इस प्रकार से तीजा की पुजा कर रही है कई सालों से करती आ रही है तीजा की पुजा लेकिन इस तरीके से पहली बार कर रही है और यह टुकनी में देखे रेट में बालू रखी हुई है इसको दो रही है ऐसे धोने से क्या है कि पूरा बालू की जो धूल वगएरा सब निकल जाते हैं उसको फिर जो गेहों की बालियां उसके बीच में देखी कैसे स्थापित करेंगे दोनों आतों से देखो यह पकड़के यहां पर रख रहे हैं और इसका शिव लिंग बनाएंगे फिर उसकी पूजा करेंगे उम जैशिव उमकारा वाली पूजा करते हैं और इसी को फिर दूसरे दिन आगर के फिर पूजा करके फिर इन बालियों को विसर जीत करते हैं इस प तारमिक्ता से पूरी तानमाइदा के साथ में पूजा की जाती है। इस पूजा को पती की लंबी उम्र के ले किया जाता है। ये तो आपको पता ही होगा। आपको पूजा के साथ में पूजा करने के बाद में फिर उसके जस्ट पास में ही शिवलिंग इस्थापित किया गया है। यहाँ पे शिवलिंग की पूजा करते है। को मेरे ये ब्लॉग कैसा लगा। बतायेगा। और ज्यादा ज्यादा लाइक सेट करिए।